विल्टंट नियुका है इस कहानी को लुट रोशोन ने लिखा है इस स्टोरी दियर देजिए लिटल टाइगर वुम से राइंट डोड लाइक ताहनी की कहानी है जो इक बड़ा शेयर की तरह वो शिकार करना और उसकी तरह दहारना चाहता है इस कहानी में छोटा से लिटिल टाइगर की कहानी है जो बहुत ही जादा इंटरस्टिंग है उस जंगल को देखते हैं जिस जंगल में टाइगर और उसका बच्चा यानि के कब रहते हैं So let's start there was a mother टाइगर एंड हर स्माल टाइगर कब इस कहानी में mother टाइगर और स्माल टाइगर कब थे कब मिन्स you know that what is the meaning of कब the baby of tiger is the called कब जो टाइगर के बच्चे होते हैं उससे हम लोग कब कहते हैं वो कहा रहते थे जहां जिस जंगल में रहते स्रेडी मिन्स होता है घाना जंगल जिस घले जंगल में रहते थे ना तो वहां पर एक या था नदी था when the sky was dark the mother tiger hunted for deer and pig जब वो dark points होता है अंधेरा जब अंधेरा हो जाता था तो जो उसकी माँ थी न ये क्या करती थी क्या चीज कर देख देर और पीक का ताइगर का विस्टेट क्लोज बाई इस मदर्स के साइड जो ये टाइगर के जो बच्चा था ना कब वह हमेज़ा अपने मा के साथ रहा करता था क्योंकि ये काफी छोटा था और वो अपने आपको बहुत ज़्यादा स्ट्टी फिल करता था क्योंकि उसको कोई जानवर मार नहीं पाता था और ये अपने मा से सिकार करना भी वह सीखता था विंद लंगूर मंकी साहर लावड हर स्काल वाच आउट टाइगर इस कमिग कुई उस जंगल में एक लंगूर था जब वह टाइगर को देखता था ना तो सारे जानवर को अलट करता था अपने आवाज में बोल करके सारे जनमोर को यक्षा जैर को यह लड़ करता था कि टैजर आ रहा है जहा रहा है प् million the change ऑर जेबुल कर देखे लोन में सारे जनमोर को यक यह सबाइब जाते थे रह इस तरह से बीन खतेर हो जाता था उनलों का, she hunted out then for jungle fall for a peasant and for frog are went to the river for fish but she did not hunt out every night. जानते हो जब यह ना लंगुर जो था सारे जानवर को इलाट करते था सारे जानवर भग जाते थे तो वो लास्ट में क्या करता था फॉल में सोता है पक्षी पच्छो का करता था तीतर का सिकार करता था मेढ़ का करता था या तो वो जंगर और वो नदी में चला जाता था सिकार नहीं कर पाता था क्योंकि उसको जिस तरह के जानवर चाहिए था उसको जानवर वो नहीं मिल पाते थे जैसे कि रात हो जाता है बहुत मतवचंकिली राते हो जाती है तो बेचारे ये सब ठक जाता है उसकी मात ठक जाती है और उसके बाद वेट करने लगती है कि कब सुबा हो और उसके बाद ये अपने पोंच को ट्विस्ट करने लगती है यानि कि ये सड़ेनी मूव होता है ना तो वों मोडने लक्ती है तो उसके यह बच्चा है ना उसके पहुंच से वो क्या करने लगता है बार बार उसको खिलता है ये इसके ऑबाज में उसको बुलाती है तो ये जो टाइगर का बच्चा जो था ना अपनी मा का आवा議 सुनता है ते फिर वो वापस आजाता है बट he did not lie to stay near his mother in the jungle at night लेकिन जानते हो अपनी मा के साथ जंगल में रहना और वो भी रात में रहना बिल्कुल इसको पतन नहीं था एक दिन उसकी मा बहुत ज़्यादा ठक गई थी और सो गई अपने आपको वो बंद कर ले ते टाइगर कब सा टाइनी फ्रॉग तभी जो उसका बच्चा था ना एक छोटा सा फ्रॉग को देखता है ये देख सकते हो ग्रीन कलर का है वो क्या कर रहा था कि जमीन में वो उद रहा था ये टाइगर कब काफी छोटा था तो वो बार बार उसको जबडने के कोशिस कर रहा था लेकिन वो जो मेड़े का बच्चा है ना वो वहाँ से भग जाता था फिर लास्ट में क्या करता है कि ये कब न ये देख रहे हो ना कब ये अपने मुँ में आखिर में लास्ट में क्या करता है उस फ्रॉग को पकड़ लेता है और अपनी माँ को दिखाने के लिए ले करके जाता है, पट सी वास नॉट इन साइट, लिकिन जानते हो उसन क्या वता हो, उसकी माँ उस जंगल में उसको नहीं दिखाई देती है, जानते हों वह से क्या दिखता है बिचारा अपनी मा से भी काफी बड़ा वहाँ पर वो टाइगर दिखता है उस जंगल में उसके पाफ अब तो बिचारा यह टाइगर कब जो था जो छोटा सा बच्चा यह बड़ा सा टाइगर को देख करके एक डम डर जाता है क्योंकि इसकी आइस को चमक रहे थे ग्लस्टेंड मतलता है शाइनी इतनी मतलब उसकी आइस जो थे ने ग्रीन कलर का बहुत ज़्यादा शाइन कर रहा था और वह धीरे धीरे उसके पास आए अब यह विचारा बिल्कुल डर गया वह नहीं छिप पा रहा था नहीं वह दोड पा रहा था यह लेड़ फ्रॉग वोफ अवे फिर उसके विख्या करता है कि वह मेढ़क को जो अपने मुझ में पकड़ा रहता है ना उस मुझ में से उस मेढ़क को विचारा छोड़ देता है दर टाइगर क्रेप्ट अवे क्लोजर टू डू ड़ाइट अंड लिटिल टा तो उसकी माव क्या करती है को जोड से दहारती है और वहां से जो टाइगर होता है उसकी आवाज को सून करके वहां से भग जाता है क्योंकि उसकी माव इतना जोड से चिलाती है क्योंकि उसको चिलाना दहारना उसको बहुत जादा पसंद था और उसके बाद वह दहार करके सारे जानवर को बताना चाहती थी कि मैं इस जंगल में हूँ और जैसे उस सारे जानवर उसके आवाज को सुन लेते थे तो वहां से जितने भी जानवर थे ना वहां से वो दूर दूर तक दिखाई नहीं देते हैं भग जाते हैं अब उसके बत क्या करता है कि उसका जो बच्चा रहता है वो भी अपने मा की तरह दहारना चाहता है और वो भी जोड-जोड से दहार करके वो भी सारे जानवर को बताना चाहता है कि मैं इस जंगल में हूँ लेकि जानते हो इसका जो यह बच्चा अपने मा की तरह चिलाता है और सोचता है कि सारे आवाज को मेरा सुन के जिते हैं भी जानवर सारे जानवर भग जैए ऐसा कुछ नहीं होता था उससे कोई भी जानवर से डरते नहीं थे और नहीं वहां से हो भगते थे क्योंकि यह पहुत जादा छोटा था बट देयर बट देयर केम और यह विन देश्माल टाइगर कब वाद फूल ग्रों टाइगर एक दिन लेकिन एक दिन ऐसा समय आता है जो छोटा सा कब रता है न यह बहुत बड़ा हो जाता है अब क्या होता है इतना बड़ा हो जाता है कि यह दूर दूर अकेले जाता है और रात भर यह क्या करता है और उसके बद जब यह बड़ा हो गया तो जब यह चिलाना स्टार्ट करता है तो सारे जानवर उससे डर जाते हैं और वहां से दूर दूर तक जानवर कोई भी नहीं दिखता है और वहां से बख जाते हैं जानते हो लास्ट में इतना बड़ा हो जाता है अब यह अपने आवाज में सारे जानवर को ड्रा देता है और उसको फिर बचपन के याद करता है फिर उसकी बाद जब उसको एसास होता है कि मैं बड़ा हो गया और मेरे आवाज सुन करके सानव सारे जानवर भंग जा रहे है इसको बहुत ज़्यादा खुशी होती है, बहुत वहस्ता है I hope you guys you understand the chapter little tiger and big tiger I hope you like my video please don't forget to like, subscribe and share now we will meet in the next video bye bye and take care